हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत हैं आपके अपने ही यूटूब चैनल एलजी आराय स्टेडी में दोस्तों जिसा कि आप सभी जान रहें कि इस पीडियो स्रीज में हम लोग मैट्रिक बोर्ड एक्जाम के बहतर तयारी के लिए मैथ का क्रैस कोर्स कर रहे हैं दोस्तों आप हमारे चैनल के पहले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं जिसका लिंक दोस्तों इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे दिये हैं तो चले दोस्तों बिना टाइम गमाया आज का वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में परसना वाली 3.5 के एक last महत्पूर्ण objective question को देखने वाले हैं हम लोग इसके बाद एक question देखने के बाद हम लोग जो है chapter नमर चार चालू करेंगे जिसका नाम है यापर आप देख सकते हैं दुई घात समीकरन दुई घात समीकरन इसके just बाद हम लोग चालू करने बाले हैं इसका concept सब देखेंगे तो last तक देखेंगे क्योंकि किसी भी chapter का first class जो है वो आपके लिए बहुत ही माइने रखता है तो यहाँ पर जो आपका पहला जो आज का last तीसरा number chapter का last महत्पूर्ण question है उसको देख लेते हैं जो लोग हमारा mobile app अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किये हैं तो इस वीडियो के दिये गए description box से आप लोग mobile app को डाउनलोड कर लीजिए क्योंकि दोस्तो वो आपके एजाम के लिए बहुत महत्पूर्ण है वहाँ पर आपको all subject का bbis subjective question objective question model sets और all subject का कोई division notes वहाँ पर आपको बिल्कूल फिरी में मिल जाएगा जहां से दोस्तो आप लोग अपने metric board exam के तैयारी को बहुत ही अच्छा बना सकते हैं और जो लोग पहले से डाउनलोड करके रखे हैं वो लोग दोस्तो परतेक सप्ता उसको update करते रहेगा क्योंकि परतेक सप्ता कुछ ने कुछ उस पर आपके लिए नया add किया जाता है चलिए बढ़ जाते हैं हम लोग यहां पर आपका जो question है जो उसको हम लोग देखने हैं कोशिस करते हैं question यहां पर पूछ रही है चार का यह दूसरा question बहुत ही महत्पुन है और आपके exam में बहुत बार देखा जाता है भिन वाला ही question है कुछ हलक अंदाज में इसको देखने हैं कोशिस करते हैं question है एक भिन एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंस में एक घटा दिया जाती है जब उसके अंस में केबल एक घटाया जाता है तो वो एक बटा तीन हो जाती है और वह एक बटा चार हो जाती है जिसा आप देख सकते हैं वह एक बटा चार हो जाती है जब हर में एक जोड दिया जाता है जब हर में क्या किया जाता है एक भिन, एक बटा तीन हो जाती है, कब जब उसमें, जब उसके अंस में एक घटा दिया जाता है, अंस में से केबल एक घटा जाएगा, तो वो एक बटा तीन हो जाती है, और यहां पर देख सकते हैं, वह एक बटा चार हो जाती है, जब हर में आठ जोर दिया जाता है, तो वह कौन सा भिन होगा, यही आपको ग्याद करना है, statement वाले question में आपको हम बताए हैं, जो निकालने के लिए बोला जाता है, उसी को हम मानते हैं, तो यहाँ पर हमें निकालना है भिन, तो हम हल में लिखेंगे, माना के भिन बड़ाबर x बटा y, डिरेक्ट मान लिए हैं, x बटा y, उपर बाले को अंस बोलते हैं, नीचे बाले को हर बोलते हैं, यह पहले भी आपको हम बता चुके हैं, अब आपको first statement के अधर पर काम करना है, लिखेंगे परसंद से, यह काम हम अपने मन से कर लिए, आप आगे जो भी करेंगे, परसंद के मन से करेंगे, यहाँ पर आप परसंद से क्या करेंगे, आपको first statement में बोला गया था, first statement में, कि वह भीन एक बटा 3 हो जाती है, जब उसके अंस से एक घटा जाता है, जब अंस में से देख सकते हैं, आप भीन होता है, x बटा y, लेकिन उपर आप देख सकते हैं, कि x में से हम एक घटाए हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर बोला गया था, कि जब आप एक घटाएगा, तो वो भीन होगा कितना, एक बटा 3 होगा, एक बटा 3 होगा, तो यहांब आप देख सकते हैं जब आप घटाएगा एक X में से और नीचे आपको कुछ नहीं करना है केबल Y ही रहेगा तो वो बड़ाबर किसके होगा एक बटा तीन के बड़ाबर होगा अब इसको आप जैसे आगे तो पलस तीन हो जाएगा इसका नाम देदेंगे समी करन एक फिर दूसरा स्टेटमेंट बोला गया था कि केबल आपको क्या करना है हर से आठ घटाना है हर में आठ जोर ना सौर्ड़ी यहां पर आप कुछ्चन कोहीं देख सकते हैं कि दूसरा statement बोला गया था कि वह एक बटा चार हो जाती है जब हर में आठ जोर दिया जाता है हर में आप क्या करेंगे आठ जोरेंगे तो वह हो जाती दोस्तों एक बटा चार तो अब इसी statement को हम लोग जब समीकरन के रुप में व्यक्त करेंगे तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा नीची हमा जाएंगे यहां पर लिखेंगे पुना एक्स बटा वाइ दोस्तों भिन है हमें हर में केबल आठ जोरना है तो नीची केबल आठ जोर दिये है तो वह एक बटा 4 हो जाती है मतलब मिलमक्राइदस्तों और आगे कोना-कोनीुऑ करेंगे एक्स को चार से कुणा कीजेगा तो 4 एक्स होगा वाई परलस् आठ को एक्स्ति गुणा कीजेगा तो यौ कर सकते हैं कि अआम कुछी जानبة किनिकरा नित्य की और हुआ है तो चलिए हम कैसे सॉल्व करेंगे लिखेंगे आप दोनों summikran को देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहांपर आप किस पद को बिलुप्त किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं समीकरन एक में भी y वाला पद मैनस y है और दो में भी मैनस y है तो गुना करने का कोई जरूरियोत नहीं है हम क्या करतेंगे देखें यहाँ पर देख सकते हैं समीकरन एक मैनस 2-1 करने पर तो 2 में से 1 आप जब घटाईएगा 2 में से 1 जब घटाईएगा तो क्या होगा आप सर घटाएग क्यों क्योंकि यहाँ पर देखिए जिसको हम बिलुप्त करना चाहते हैं दोनों के दोनों माइनस में है मतलब सेम चिन है उपर में y, माइनस में और नीचे में y, माइनस में है जब सेम होगा तो घटाने का काम करते हैं तो 2 में से 1 को क्या करेंगे घटाएगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हम समिकरन 2 उपर में लिखे 4x-y ब्राबर 8 और समिकरन 2 नीचे में लिखे है समिकरन 2 है उपर और समिकरन 1 नीचे है आज कुछ प्राबलम हो रहा है समिकरन 1 है आपका 3x-y ब्राबर 3 तो 3x-y ब्राबर 3 लिख देंगे जब घटाते हैं हम लोग तो आपको बताए होंगे कि नीचे का साइन बदल जाता है उपर बाले समिकरन ठीक ठाक रहेगा वैसे रहेगा लेकिन नीचे बाले समिकरन में सभी साइन अपोजित हो जाएंगे पलस 3x-3x हो जाएगा माइनस y पलस y हो जाएगा और पलस 3 माइनस 3 हो जाएगा इसके बाद आप देख सकते हैं कि 8 में से 3 घटाएगा तो आपको मिलेगा 5 क्या मिलेगा 5 मिलेगा पलस y और माइनस y उपर में आपका माइनस y है नीचे में आपका पलस y है क्या होगा कट जाएगा कैंसिल हो जाएगा भिलिप्त हो गया अब चार एकस-1 एकस होगा कितना एकस होगा दोस्तो एक करेंगे X का value या तो आप समी करण एक मिरख दो नहीं तो 2 में रख दो आपको Y का value आ जागा तो इहां पर देख सकते हैं हमनेicon 1 में X बढ़ावर 5 समी करण 1 में रखने जा रहे हैं X बढ़ावर 5 तो यहां पर आप देख सकते हैं कि रहेगा अगले step को आप ध्यान से यहां पर देख सकते हैं सारी बाते आपको समझ में आने वाले हैं पैस्टे बैस्टे तीन को 5 से गुना किजेगा तो 15 होगा और वाई आपका मैनस वाई रहेगा ही उधर दाहिने में 3 है तो 3 रहेगा ही रहेगा अब आपको क्या करना है जो मैनस वाई है उसको देखिए मैनस वाई बायम में है और 3 क्या है तीन दाहिने में है तो यहां पर दाहिने में रखे है पलस 15 को दाहिने भेज़ेगा तो मैनस 15 हो जाएगा और उसके बाद आप बातों को यहां पर समझने का कोशिस करेंगे क्या आपको दिख रहा है मैनस व लुखेंगे हैं। लिखेंगे। यहां पे लिखती हैं। इसके नीचे को लिखना है। नीचे लिखना है। लिखेंगे। इसलिए वह यह इसा सुच्कित रही Oatsy, Speech- आपका एक नया चेप्टर को हम शुरुवात करते हैं बहुत महत्पूर्ण यहां पर चीजे आपको देखने को मिलेगा ठीक है वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कीजे ठीक है बहुत कम आप लोग जो है लाइक करते जिना आप 10% बच्चे भी लाइक नही जब तक मैं बेसिक चीजे नहीं देखूंगा तब तक आगे नहीं बरूंगा तो चार नंबर चेप्टर के सबसे पहले हम कंसेप्ट को देखते क्योंकि अबजेक्टिव आपको कंसेप्ट से ही बनेगा जितना आप कंसेप्ट अधिक पढ़े रहेंगे उतना ही आपको चेप्टर का नाम का दोस्तो दुईःगा ऍीकरन तो सबसे पहले तो मुझे यही पता होना जिएक भ्या आपको दुईःगाट समी अत्लों दुईःगाट समी करन कहते हैं उदाहरन के रूप में आप देख सकते हैं यहां पर लिए हम पाच x x² पलस 6 x पलस 9 बराबर 0 दूसरा भी होगा है y² पलस y बराबर 0 यहाँ पर आपका सी पद नहीं है यहाँ पर आप देख सकते हैं दू x x² पलस x बराबर 6 यह भी दूएखाद समीकरन है आपको अगर पावर दीख जाए तो दूइखात समीकरन हो गया पावर दो दिख जाए पावर कितना दिख जाए अधिकतम खात बोल दिया मैंने अधिकतम खात अगर दो हो जाए तो क्या हो सकता है वो हो जाएगा दोस्तों दूइखात समीकरन और दूइखात समीकरन के बाड़े में और हम आगे बढ़ जाते यहां पर बहुत महत्पूर्ण यहां पर step लिया गया है इस step को आप अभी समझ ले तो बहतर होगा नहीं तो आप आगे भी समझ सकते हैं हम यहां पर ही समझने का कुशिश करते हैं यहां पर दूइगात समीकरण को हल करने का नियम ये क्या है गुनन खंड बिदी से आपको दुई घात समी करण के मूल ग्यात करने का सबसे पहले नियम सीखना है क्योंकि सवाल नहीं सीखना है सवाल नहीं रटना है आपको रटना है नियम रटो क्या रटो नियम रटो तो नियम रटने का सबसे पहले हाँ पर काम करें हम लोग रटेंग रहें बातों को समझेंगे आपको कुनन खंड बिदी से जब कभी भी दुई घात समीकरण का मूल निकालने के लिए बोला जाए तो अभी जो हम आपको step बता रहे हैं उसी step का अनुसरन करेंगे उसी step पर काम करेंगे तो आपको solve हो जाएगा सबसे पहला step समीकरण को a x x square plus b x plus c बराबर 0 की रूप में लिखें तो यह काम पहले कर लेंगे उसके बाद second step करेंगे a गुने c बराबर m पराप्त करें मतलब a को गुना कीज़े काप c से तो आपको जो भी आएगा उसको m हम बोलेंगे इसके बाद तीसरा step में आपको m का ऐसा दो गुनन खंड निकाले जिसको जोरने या घटाने पर b पूरे जोरने या घटाने पर क्या पूरे आपको b मिले ये काम करेंगे next जो आपका चार नंबर step करेंगे वो क्या करेंगे अब मध्य पद यानि की bx बाला जो भी पद होगा उसको आप जिससे दो बेंजकों के योग के रूप में लिखेंगे योग या नहीं तो घटाओ योग या नहीं तो घटाओ के रूप में योग के लेने के बाद परते गुनन खंड को सुनने के बराबर लिक कर एक्स कमान ज्याद करेंगे यह पांच स्टेप आप सॉल्ब याद रखेगा तो आपको द्विखाद समीकरन को सॉल्ब करने में कोई ज़्यदा प्रॉब्लम नहीं आएगा यहाँ पर हम जो है एक द्विखाद स आपका जो कोईशन उधारन से लिए गया है उधारन के रूप में हम कोईशन आपको डाल रहे हैं द्विखाद समीकरन द्व एक्स एक स्कुएर माइनस एक्स पलस एक बट्टा आठ बराबर जीरो का मूल या नहीं तो उसी को सुनने कभी बोला जाता है गुनन खंड बिध से मूल निकालना है और मूल का ही दूसरा नाम होता है सुन्यक मूल का ही दूसरा नाम होता है सुन्यक तो क्या करेंगे सबसे पहली बात तो हम आपको फर्स्ट स्टेप में बताए थे कि भाई आपको एक स्कुएर पलस बीक्स पलस जो रूप में आपको समीकरन को लिखना ह तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो आपका सम्मी करना है वो उसके रूप में नहीं बट्टा देख रहा है एक बट्टा आठ बट्टा हटाना है क्या करना आपको बट्टा हटाना है तो आठ है हम आठ को हटाने को कोशिश करेंगे आठ जो आप हटाने के लिए जाएंगे दोस्तों तो आपको बता दे कि जब आप 8 को हटाएगा तो जिसको हटाना हो उससे तीनों पद में आपको गुना करना होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो X को भी हम 8 से गुना किये हैं X को भी 8 से गुना किये हैं और एक बट्ठा आठ को भी आठ से गुना किये, क्योंकि हमें आठ हटा ना, इससे आपका आठ हट जाएगा, कैसे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आठ से आठ क्या हुआ, कट जाएगा, तो आठ को दो से गुना किजएगा, तो 16XX2, और X को एक से, आठ को X से गुना किजएगा, तो 8X, और 8-8 यहाँ पर कट गया, बचा 1, तो यहाँ पर आप लिखेंगे, एक बराबर 0, इस तरह से आप जो है, सबसे पहला काम आपने कर लिया, X X2 पलस BX पलस C के रूप में, समीकरन को आपने लिखे लिया, उसके बाद हम आपको बोले थे कि, A को गुना कड़ियेगा C से, तो यहाँ पर A, B और C क्या है, जान लिजिए, X X2, X2 बाले के साथ जो भी होगा, वो होगा A, तो यहाँ पर आप X2 बाले के साथ 16 दिख रहे तो, A कमान 16, पावर एक बाले के साथ जो भी, यानि कि पावर एक का गुननांक जो भी होगा, वो B होगा, तो यहाँ पर B कमान, माइनस 8, और C क्या है, 0, constant पद को C बोलते हैं, वो हो गया 0, अब आपको क्या करना है, A को C से गुना करना है, तो A का भैलू 16, या 16 को 2 से लगाए, तो यहाँ पर 8 हुआ, फिर 8 को 2 से लगा दे, तो 4 हुआ, अब इस दो को कमबाइन कर देंगे, तो आपका 4 हो जाएगा, और यह 4 हो जाएगा, तो 4-4 कितना हो जो गुना करने पर, 16 आ रहा है, और जोरेंगे जब दोनों को, तो कितना आ रहा है, 8 हा रहा है, जोरने पर क्या रहा है, 8 हा रहा है, जब अगर C का वैलू पलस में हो, तो जोर करके भी पुराना होता है, और जब अगर C का वैलू मैनस में हो, तो घटा करके भी पुराना होता है, तो यहाँ पर आपका c का value पलस में है एक पलस में है इसलिए हम दोनों को जोर करके b पुरा रहे हैं 8 पुरा है सही बात हैं अब आपको क्या करना है a और c पद को same रखना है यहाँ पर आप देख सकते हैं अगले step में 16x जो 16x square था वो 16x square है minus 8x को हम इस दो गुननखंड की अनुसार minus 4x और minus 4x लिखेंगे और यह 1 जो है वो c है तो same to same रहता है उसके बाद दुस्तों common लेंगे क्या लेंगे common तो 16x square और 4x में आपका common आज़ेगा 4x 4x 4 से आप 16 भाग दिजेगा तो 4 होगा और x से 1x कर जाएगा और 4x से आप 4x को भाग दिजेगा तो 1 होगा यह आपको 1 दिख रहा होगा इसके बाद आप क्या करेंगे 4x minus 4x plus 1 में common कुछी नहीं तो 1 ले लेंगे minus 1 तो आप 1 से भाग देंगे तो same to same 4x और plus 1 लेकिन sign change हो जागा क्योंकि यहाँ पर minus है तो minus और minus यह होगा पलस और minus और minus यह माइनस और पलस यह होगा minus अब आप आगे बरहेंगे यहाँ पर दोनों box को देख सकते हैं 4x minus 1 उसमें से आप 4x minus 1 ले लिजेगा और यहाँ पर बाहर में देख रहें 4x है और यहाँ पर minus 1 है तो 4x-1 आप इस तरह से ले लेंगे और बड़ाबर हमें लिखेंगे 0 अब आपको यहाँ पर 2 गुननखन मिल चुका है 2 गुननखन एक गुननखन 4x-1 दूसरा भी 4x-1 अब दोनों को क्या करेंगे 0 के बड़ाबर कर देंगे 4x-1 बड़ाबर 0 और 4x-1 बड़ाबर 0 इधर आपकर चुके हैं solve करेंगे तो क्या होगा 4x-1 को दहने बेजेंगे तो पलस 1 और 4 को बेजेंगे तो एक बड़ाबर 4 होगा इसी तरह इधर भी आपको x बड़ाबर 1 बड़ाबर 4 मिलेगा पेज नमबर 37, 37 तक पराय कर चुके हैं अगले कलास में 37 से आगे हम लोग क्या करेंगे बारेंगे आज के लिए नहीं रखते हैं वीडियो कैसा लगा कमेंट के माधें से जरूर बताएगा जो लोग आपको डाउनलोड नहीं किये आपको डाउनलोड कर लिजिए जो लोग डाउनलोड करके रखे हैं वो लोग आप लोग अपडेट कर लिजिएगा नया नया चीज आप लोग के लिए जूरता रहता है मिलते हैं अगले कलास में तक तक अपना ख्याल रखिए और LJRS देखते रहिए